सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकॉन को ताकि आपको मेरे फ्यूचर नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। जय श्री कृष्णा दोस्तों, स्वागत है आपका SWAD SAFAR AUR ZINDAGI में। दिवाली तो हो गई, बहुत मिठाइयाँ हो गई, अब कुछ चटपटा हो जाए। तो इस बार आपके जो फ्रेंड्स आए और आपके जो रिलेटिव्स आए, आप उनको मिठाइयों के साथ ये चाट स्पेशली सर्व कीजिए। उनको बहुत पसंद आएगा क्योंकि मीठा मीठा खा खा के सब बोर हो चुके हैं, तो कुछ चटपटा होना चाहिए। बहुत ही इजी रेसिपी है, ragda chaat है, फटाफट से बन जाएगी और बहुत सारा बन जाता है बहुत कम टाइम में। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर पीले वाले मटर लिए थे, ये चाट वाले मटर होते हैं। एक कटोरी मटर को मैंने रात भर के लिए पानी में भिगा के रख दिया। अब अगर आपको पीले मटर ना मिले तो आप इसकी जगह जो हरे वाले सूखे मटर आते हैं ना, उसको भी ले सकते हैं। लेकिन पीले वाले मटर में ना इसका एक्चुअल टेस्ट आता है चाट वाला। तो इसको अच्छी तरीके से भिगा के मैंने रात भर रख दिया। तो ये अच्छे से फूल गए हैं, एकदम सॉफ्ट हो गए हैं, हाथों से टूटने लगे हैं। अब इनको एक कुकर में ट्रांसफ़र कर दूंगी। आप इसको दो तीन पानी से धो लीजिए पहले से, और अब इसको इसमें ट्रांसफ़र कर दूंगी। जितनी क्वांटिटी में बना रहे हैं ना उतना ले लीजिए, बहुत कम चीज़ों में बहुत ज़्यादा बन जाता है। और इसके साथ मैंने दो आलू लिए थे मीडियम साइज़ के, उसको छील के धो लिया था, वो भी इसमें डाल दूंगी। और इसके साथ इसमें पानी डालेंगे। पानी जो है बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, हमारे जो मटर हैं वो डूब जाए इतना ही पानी डालना है। लगभग दो कटोरी मैंने पानी डाला। और अब इसकी सीटी लेंगे, कम से कम चार से पाँच सीटी हमें लेनी है, मटर अच्छे से गल जाए। इसमें मैंने हल्दी वगैरह कुछ नहीं डाला। अब हरी चटनी के लिए यहाँ पे मैंने मिक्सी का पॉट लिया है, इसमें मैं बहुत सारा धनिया डाल रही हूँ। इसके साथ मैंने दो हरी मिर्च डाल दी और एक टुकड़ा अदरक डाल दिया, बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं डालेंगे। स्वाद अनुसार इसमें नमक डालेंगे। और इसके साथ मैंने यहाँ पे सूखा पुदीना लिया है। मेरे पास ये हमेशा अवेलेबल होता है, मैं सुखा के रखती हूँ, लेकिन अगर आपके पास ना हो तो आपको फ्रेश पत्तियाँ मिल जाएँ तो वो ले लें, पर इससे भी सेम टेस्ट आता है। तो इसको भी अच्छे से डाल देंगे और इन सब में थोड़ा सा पानी डाल के इसको पीस लेंगे। एक चम्मच मैं इसमें दही डाल रही हूँ। दही बहुत ज़रूरी है, इससे जो चाट वाला एक्चुअल टेस्ट आता है ना वो इसी से क्रिएट होता है। और थोड़ा सा पानी मिलाइए और बढ़िया इसको पीस लीजिए। देखिए कितनी अच्छी वाली चटनी बन गई है और ये रेडी हो गई है। अब रगड़ा बनाते हैं। तो सबसे पहले एक कढ़ाई में मैंने तेल डाला है, दो चम्मच तेल से ज़्यादा इसमें मत डालिए, रिफाइंड ऑयल है। और इसको अच्छी तरीके से गर्म कर लें। अब इसमें मैंने एक चम्मच ज़ीरा डाल दिया। और अगर आप बड़े वाले तवे में बनाना चाहते हैं तो उसमें भी बना सकते हैं, जिसमें चाहें उसमें बना लें। इसके साथ मैंने हरी मिर्च डाली है, जितना तीखा पसंद कर रहे हैं उस हिसाब से मिर्च डाल दें। तो मैंने दो मिर्च को बारीक सा काट लिया था, वो मैं इस पर डाल दूँगी। और इसके साथ मैंने अदरक और लहसुन दोनों को अच्छी तरीके से पीस लिया था, कुचर लिया था, वो मैं इसमें डाल दूँगी।
और अगर आप काट के डालना चाहते हैं तो वैसे डाल दें, मिक्सी में पीस के डालना चाहते हैं तो वैसे डाल दें। मैंने इसको थोड़ा सा वो अदरक कूटने वाला कूटना होता है ना, उसमें थोड़ा सा कूट लिया था और इसमें डाल दिया। अब इसको अच्छी तरीके से भून लेंगे, एकदम बढ़िया वाली इसमें से खुशबू आने लगे तब तक करना है। और एक मीडियम साइज़ का प्याज था, उसको बारीक काट के रखा था, वो मैं इसमें डाल दूँगी। और जैसे मटर की सब्ज़ी बनाते हैं ना, वैसे ही ये बनता है, लेकिन बहुत टेस्टी लगता है। इसमें बहुत अच्छा वाला टेस्ट आता है। तो अच्छे से इसको भून लेंगे और ये जो प्याज है ये एकदम ब्राउन कलर की हो जाएगी। हमने जब मटर उबाला था ना, उसमें ना हल्दी डाली थी ना नमक डाला था। तो अगर आप उस टाइम पे उस पर हल्दी डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, मैंने नहीं डाली। तो ये प्याज अच्छी तरीके से भुन गई है। अब यहाँ पे मैं हल्दी डाल रही हूँ, आधा चम्मच मैंने हल्दी डाली, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला और एक चम्मच भर के मैंने इसमें धनिया पाउडर डाला। धनिया की क्वांटिटी बाकी सब चीज़ों से थोड़ी सी ज़्यादा होती है। अब इसको भी अच्छी तरीके से भून लेंगे और ये बहुत ज़्यादा टाइम तो लगेगा नहीं, फटाफट से हो जाएगा। अब मैंने क्या किया है, टमाटर को काट के रखा था, दो टमाटर थे मीडियम साइज़ के, वो मैंने इसमें काट के डाल दिए। एकदम बारीक बारीक इसको काटा है और सब चीज़ों को बहुत अच्छे से भूनना है और मिक्स कर देना है। आप अपने चम्मच से इसको फोड़ते जाइए क्योंकि सारी चीज़ें ना आपस में कंबाइन होनी चाहिए, तभी मज़ा आएगा। नमक डाल देते हैं, इतने जितनी आपकी सब्ज़ी है उस हिसाब से नमक डालिए। नमक डालने से जो टमाटर है वो एकदम फास्ट कुक हो जाते हैं। तो इसको मैं चम्मच से दबाती जा रही हूँ। यहाँ पे जो मेरे मटर थे ये ठंडे हो गए हैं, एकदम बढ़िया से पक गए हैं। मैंने इसको चार सीटी जो है वो सिम में दी तो ये अच्छे से रेडी हो गए। इसको भी अच्छे से फोड़ रही हूँ और मैंने इसमें सोडा वगैरह कुछ भी ऐड नहीं किया। मैं खाने में सोडे का इस्तेमाल बहुत कम करती हूँ। अगर आप डालना चाहें तो एक आध चुटकी डाल सकते हैं। यहाँ पे जो हमारी ये सब्ज़ी है, प्याज वगैरह, ये अच्छे से भून के रेडी हो गई है। अब इसमें ये मटर पलटा देंगे। कोई खड़े मसाले नहीं, कोई तामझाम नहीं, बिल्कुल सिंपल तरीके से ये बनती है। जो भी चीज़ें डालनी है बाद में ऊपर से डालेंगे जो चाट में डलती है। ये एकदम इजी है, बहुत आसानी से बन जाएगी। आधा ग्लास जितना मैंने इसमें पानी डाल दिया क्योंकि अभी ये बॉईल होएगी तो अच्छी तरीके से इसको पकने के लिए थोड़ा सा पानी चाहिए। एक पाव भाजी मैशर से इस तरीके से मैश कर दूंगी तो जो मटर है वो अच्छी तरीके से और टूट जाएंगे तो और अच्छा वाला इसमें टेस्ट आ जाएगा। तो अच्छी तरीके से कर दें। अगर आपके पास दाल मथने वाली मथनी है तो आप उससे भी कर सकते हैं। तो दो तीन मिनट मैंने कर दिया। अब इसको ढक्कन लगा के अच्छे से उबलने दूंगी। ये देखिए इसमें बढ़िया वाला बॉईल आ गया, कलर भी बहुत अच्छा है चाट वाला, यही कलर चाहिए। और ये अच्छे से पक गई है, बहुत अच्छी वाली खुशबू आ रही है। तो इसी टाइम पे इसमें मैं धनिया ऐड करूँगी और इसके बाद इसमें कुछ भी नहीं डालना, ये एकदम रेडी हो गया है, अच्छी तरीके से पक गया है। दो तीन बार मैंने ढाक ढाक के इसको पका लिया और इतनी जो इसकी कंसिस्टेंसी है ना मुझे एकदम सही लग रही है। बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं रखना है और बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं रखना है। अगर आपको लग रहा है कि बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो रहा है तो आप थोड़ा सा पानी इसमें ऐड कर सकते हैं गर्म करके।
तो ये हो गया है, मैं इतना ही रखूँगी। और देखिए मटर कितने अच्छे से गल गए, घुल गए एकदम, ऐसा ही चाहिए। अब हमारे सारे एलिमेंट्स रेडी हो गए हैं, अब हम इनको कंबाइन करेंगे। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक प्लेट ले ली है, इसमें मैं इसको ये जो रगड़ा बना के रखा है ये डालेंगे। जितना बना रहे हैं एक प्लेट में उतना लीजिए। मैंने प्याज वगैरह काट के रखी थी। यहाँ पे ये जो रेडीमेड वाली फुल्की होती है ना, ये मैंने मंगा के रखी थी, तो मैं इसका यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास नहीं है तो आप जो लेस के चिप्स आते हैं या पापड़ी वगैरह आती है उससे आप बना सकते हैं। मेरे पास ये थी तो आज मैं इसका यूज़ कर रही हूँ। ऊपर से इस फुल्की को तोड़ के इसमें डाल दूँगी। दिवाली के टाइम हम बहुत सारी पपड़ी और मठरी वगैरह बनाते हैं, उसका भी यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद मैंने इसमें इमली की चटनी डाली। इमली की चटनी की रेसिपी मेरे चैनल में डली हुई है, आप वहाँ से देख के इसको बना सकते हैं। एक चम्मच मैं इसमें दही डाल रही हूँ, दही बिल्कुल खट्टा नहीं होना चाहिए। इसके बाद मैंने जो हरी चटनी हमने बना के रखी थी ऊपर से वो डालेंगे। और इसके बाद मैंने बारीक प्याज काट के रखी थी वो इसमें डाल देंगे। सारी चीज़ें यहीं डालनी है। आधा टमाटर है उसको मैंने बारीक काट के रखा था वो डाला। एक चुटकी इसमें नमक डाल देंगे। इसके साथ मैं इसमें चाट मसाला डालूँगी और भुना हुआ ज़ीरा डालूँगी। एक एक चुटकी मैं सब चीज़ें डाल रही हूँ। अब बारीक वाले जो सेव होते हैं चाट वाले वो ऊपर से इसमें डालेंगे, अच्छे से भर के डाल दीजिए, इससे बहुत अच्छा वाला टेस्ट आता है। और इसको अच्छे तरीके से हमने रेडी कर लिया। बस हमारा ये ragda chaat बन के एकदम तैयार है। जितना मर्ज़ी उतना बनाइए, सबको खिलाइए और सब बहुत ज़्यादा पसंद करेंगे इसे। बहुत ही टेस्टी लगता है, एकदम आराम से बन जाता है, बिल्कुल ज़्यादा टाइम नहीं लगता। देखिए कितना अच्छा लग रहा है देखने में, खाने में भी इतना ज़्यादा टेस्टी था कि मज़ा आ गई थी इसे खाने में। मेरे घर में जो गेस्ट आए थे मैंने सबको यही सर्व किया, सबको बहुत पसंद आया। तो आप भी इसको ज़रूर ट्राई कीजिए। और थोड़ा सा ठेले वाला लुक देने के लिए मैंने इसको इस तरीके से डोने में सर्व किया, तो ये और ज़्यादा अच्छा लग रहा था। सेम है, उसको मैंने डोने में बना दिया और उसको मैंने प्लेट में बना दिया। तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए।